हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है अपने डिजिटेक यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, हम आपको पिछले वीडियो में बताए थे कि मेरा एडसेंस पिन आ गया है, तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप उसको वेरीफाई कैसे करेंगे। तो फाइनली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा एडसेंस पिन आ चुका है और हम आपको पिछले वीडियो में ही बताए थे, आपको दिखलाए थे अनबॉक्सिंग करके कि मेरा एडसेंस पिन इस तरीके से आ गया है। तब आपको इसको वेरीफाई कैसे करना है, हम आपको इस वीडियो में पूरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू लाइव बताएंगे कि आपको कैसे अपने एडसेंस पिन को वेरीफाई करना है, आखिर ये कहाँ वेरीफाई होगा। तो चलिए वीडियो को अंत तक बने रहेगा और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे टॉपिक्स ऐसे कंटेंट हमेशा इस पर बराबर अपलोड करते रहता हूँ। तो चलिए आइए अपने फोन स्क्रीन पे वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
तो फ्रेंड्स, हम अपने फ़ोन स्क्रीन पे आ चुके हैं दोस्तों, और आप गूगल में जाके या फिर क्रोम ब्राउज़र में जाके आप अपने गूगल एडसेंस को इस तरीके से ओपन कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरीके से मेरा यहाँ पे गूगल एडसेंस यहाँ पे ओपन हुआ है। तो आपको भी इस तरीके से पूरे सही तरीके से यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको हम दिखलाते हैं कि यहाँ पे एक एक्शन बटन यहाँ पे शो कर रहा है और यहाँ पे आपको हम जूम करके दिखलाते हैं, तब आपको पता चलेगा। देखिए हम जूम कर रहे हैं। जूम करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा हुआ है your payment are on hold because you need to verify your address. तो यहाँ पे बोल रहा है कि आप अपना यहाँ पे एड्रेस वेरीफाई कीजिए, नहीं तो आपका पेमेंट होल्ड रह जाएगा, यानी कि आपको पेमेंट नहीं मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि और इस तरफ जब स्क्रॉल कर रहे हैं तो यहाँ पे एक्शन बटन पर आ रहा है ऑप्शन, तो आप एक्शन बटन पे भी क्लिक करके आप वहाँ पे जा सकते हैं जहाँ पे आपको एडसेंस पिन को वेरीफाई करना है। या फिर अब आपको यहाँ पे क्या करना है, एक्शन बटन पर नहीं क्लिक करेंगे तो क्या करेंगे, आप यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं कि यहाँ पे एक थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा था, हम आपको थोड़ा सा जूम करके दिखलाते हैं। ये देखिए, जब इस पर क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से आपको यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा एक पेमेंट इन्फो का, यानी पेमेंट इन्फॉर्मेशन का और वेरिफिकेशन चेक पर। अगर आपको यहाँ पे ये डायरेक्ट नहीं दिख रहा है तो आपको इस तरीके के दिखेगा, यहाँ पे मतलब इस तरीके से रहेगा, पूरा हाइड रहेगा। तो आपको अब क्या करना है, इस वाले पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जब पेमेंट वाले ऑप्शन पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आपको खुल जाएगा। दो ऑप्शन कौन कौन सा, पेमेंट इन्फॉर्मेशन और एक वेरिफिकेशन चेक। तो अगर आपको अपना पेमेंट देखना है कि मेरा मेरा गूगल एडसेंस पे कितना पेमेंट आया है, मतलब कितना ऐड हुआ है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे पेमेंट इन्फो पे। अगर आपको पिन वेरिफिकेशन करना है तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, वेरिफिकेशन पिन वाले इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं।
जब इस पे क्लिक कीजिएगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे सिक्स डिजिट का यहाँ पे नंबर इंटर करने के लिए शो करेगा। तो आपको वही इस यहाँ पे ऑप्शन है कि आपको जो आपका गूगल एडसेंस पिन आया है आपको इसी जगह पे यहीं पे फिल करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन यहाँ पे किया हुआ है, यहाँ पे यानी कि कंप्लीट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और हम आपको एक वीडियो के थ्रू माध्यम बताए थे, वीडियो के माध्यम से कि मेरा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन हो गया है। You AdSense pin ने मुझे ईमेल भी कर दिया है कि आपका एडसेंस पिन को सेंड कर दिया, यानी कि कितना तारीख था उस दिन, सोलह दिसंबर, सोलह दिसंबर का मुझे सेंड कर दिया गया था। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी शो कर रहा है कि सेंड सोलह दिसंबर 2022 और यहाँ पे मेरा एड्रेस देख रहे हैं कि इसी एड्रेस पे यहाँ पे मेरा भेज दिया गया था। तो आप अपना सही तरीके से पैन कार्ड को वेरीफाई करके, एड्रेस वेरीफाई करके यहाँ पे आपको कंप्लीट कर लेना है, तभी आपका एडसेंस पिन आएगा। और आपको ये ध्यान रखना है कि अपना एड्रेस में अपना मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे कर देना है, कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर। यानी कि इससे क्या फ़ायदा होता है कि अगर आपको पोस्ट ऑफिस पोस्टमैन जो है आपका अगर आपके घर तक नहीं पहुँच पाता है तो वो आपसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकता है, तो आप उससे डायरेक्ट मिल के ले सकते हैं। तो यही फ़ायदा होता है कॉन्टैक्ट नंबर डालने का। आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको एकदम ध्यान बिल्कुल डालना है। अगर किसी तरह आपको दिक्कत आने में उसको होगा आपके घर तक तो आप पे वो कांटेक्ट करेगा, तो आप अपना मोबाइल नंबर ज़रूर इंटर करें। और दूसरी बात, अगर आपका एडसेंस पिन नहीं आया पंद्रह से बीस दिन, पच्चीस दिन, मतलब एक महीना से ज़्यादा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना वेट करना। अगर एक महीना के अंदर नहीं आता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रिसेंट पिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहीं पे आपको यहाँ पे रिसेंट मारना है। रिसेंट मारने से क्या हो जाएगा, इस पर जब रिसेंट मार दीजिएगा तो अगर आपका एडसेंस पिन नहीं पहुँच पाया आपके तक, यानी कि अगर आप वेरीफाई किए थे फिर भी नहीं पहुँच पाया, तो जब आप रिसेंड कर लीजिएगा तो आपको फिर से भेजेगा। तो आप रिसेंट पे क्लिक कीजिएगा तो फिर से अगर आएगा, तो अगर आपका आ गया है तो चलिए हम आपको दिखलाते हैं, मेरा भी आ गया, आपको दिखलाए हम कि मेरा एडसेंस पिन आ गया है। तो चलिए हम इसको यहाँ पे वेरीफाई करते हैं। तो इस तरीके से जूम कर लेते हैं थोड़ा बड़ा वर्ड में। तो यहाँ पे हम अपना अब डालेंगे एडसेंस पिन यहीं पे। तो आप देखिए हम अपना यहाँ पे फिल कर रहे हैं। तो देखिए हम अपना फिल कर रहे हैं यहाँ पे अपना एडसेंस पिन। तो देखिए हम अपना पूरी तरीके से यहाँ पे फिल कर लेना और आपको यहाँ पे सही सही फिल करना है। अगर आप तीन बार से ज़्यादा अगर गलत तरीके से फिल कर देते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दिख रहा है कि अगर आप You have three attempts remain. आप ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार अगर गलती करें तो आपका वो नहीं काम करेगा एडसेंस, यानी कि आपको फिर से सेंड करना पड़ेगा, इस वाले रिसेंड पे फिर से करना पड़ेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आप पूरी सही तरीके से एक एक वर्ड देख के अच्छा तरीके से पूरा छः छः वर्ड अच्छा से यहाँ पे फिल करेंगे। तो देखिए हम अपना यहाँ पे फिल कर लिए और यहाँ से फिर से एक बार मिला लेते हैं अपना हम zero four five three zero nine और मिला लेने के बाद आपको इस वाले पे सबमिट पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए देखिए हम अपना यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर रहे हैं। तो थोड़ा इसको जूम आउट कर लेते हैं, छोटा कर लेते हैं और देखिए हम अपना सबमिट पे क्लिक कर दिए। तो फाइनली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा सबमिट हो गया। यहाँ पे देखिए कंप्लीटेड हो गया। देखिए यहाँ पे कंप्लीट हो गया ना, आपको जूम करके दिखलाते हैं, कंप्लीट हुआ नहीं दिख रहा है तो। तो आप देखिए यहाँ पे मेरा कंप्लीट हो गया। तो आप अगर सही तरीके से करते हैं तो आपका एड्रेस वेरिफिकेशन एकदम कंप्लीट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं ऑलरेडी मैंने इसको पहले किया था। तो आप इस तरीके से अपने एडसेंस पिन को सही तरीके से आप कर सकते हैं। तो ठीक है।